ओम शांति। BRAHMAKUMARIS SECURITY WING की तरफ से सभी मिलिट्री, पैरामिलिट्री, सिविल फोर्सेस के भाई बहनों को बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जिस विषय के ऊपर चर्चा करने वाले हैं उसका नाम है ADDICTION FREE LIFE. मैं doctor Sachin Parab, Brahma Kumari medical wing में पिछले बीस साल से सेवा के निमित्त हूँ और पूरे भारत में अलग अलग राज्यों में, इवन देश विदेशों में जाना हुआ और इस एडिक्शन की सेवा के अनुभव बहुत सारे हैं। सबसे पहले मैं आप सब मिलिट्री, पैरामिलिट्री, सिविल और जो भी SECURITY सेवा में भाई बहनें अपनी सेवाएं देते हैं उनको दिल से धन्यवाद देता हूँ। आपकी त्याग और तपस्या के वजह से हम सिविलियंस बहुत सुरक्षित महसूस करें। मैं मैं पहले ले लूँगा और ज़्यादा हमारा फोकस रहेगा अल्कोहल या शराब, दारू और तंबाकू के बारे में। बाकी भी एडिक्शन को हम थोड़ा सा टच करेंगे। आपको अगर डिटेल में कोई इसके बारे में जानकारी है तो हमारे SECURITY WING या हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। बहुत सारी गलत मान्यताएं शराब के साथ जुड़ी हुई हैं। खास करके ये भी कहा गया है कि शराब परंपरा से चली आई है और हमारे पूर्वज देव की शराब पीने से ताकत आती है। ये भी गलत मान्यता है। शराब कोई भी टॉनिक नहीं है। शराब के अंदर कोई भी विटामिन नहीं होता है, कोई भी मिनरल्स नहीं होता है। शराब एक प्योर केमिकल है, एक रासायनिक पदार्थ है जो कि ब्रेन के ऊपर विशेष असर दिखाता है। बाकी भी शरीर के ऊपर इसके बुरे असर होते हैं। तो शराब किसी भी प्रकार का टॉनिक नहीं है। हाँ, ये जरूर उत्तेजना पैदा करता है लेकिन परफॉर्मेंस को कम कर देता है। तो अगर लोग समझते हैं शराब पीने से परफॉर्मेंस बढ़ेगा, ये भी गलत है। शराब से उत्तेजना पैदा होती है लेकिन परफॉर्मेंस खत्म हो जाता है। एक्साइट करती है लेकिन आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा। यही कारण है कि गाड़ी चलाने वालों को शराब पी के गाड़ी चलाने को मना किया जाता है, क्योंकि आपका रिएक्शन टाइम रिएक्शन, कोई परिस्थिति आती है उसके ऊपर इसका इफेक्ट आता है। और आप कितने भी अच्छे हो, हट्टे कट्टे हो, शराब आपको खोखला कर देती है अंदर से। कोई भी नशा करने वाला व्यक्ति, हमने देखा है आज तक ये बीस साल में हजारों पेशेंट से बात करने का मौका मिला, तो जब उनको पूछता हो तो सब यही कहते हैं कि कभी कभी से हमारी शुरुआत हुई। कई लोग मेरे पास आते कहते हैं कि सर हम कभी कभी लेते हैं, पार्टी में लेते हैं। आपको बताना चाहूंगा कि हर नशे की शुरुआत ऐसे ही होती है। खास करके वो लोग जिनके ब्रेन के अंदर डोपामिन रिसेप्टर की कमी होती है, वो लोग इसमें फंस सकते हैं। बहुत कम लोग कभी कभी वाले स्टेज पर रहते हैं, मेजॉरिटी लोग शराब की गिरफ्त में आ जाते हैं। अब ये शराब बॉडी में जाकर क्या करती है, तो ये साठ बीमारियों को पैदा करती है। बहुत कम लोगों को ये पता होता है कि शराब एक कार्सिनोजन है। कार्सिनोजन का मतलब क्या? कार्सिनोजन माना जो कैंसर पैदा करता है। और इंटरनेशनल कैंसर एसोसिएशन ने इसको हाईएस्ट लेवल पे रखा हुआ है, कैंसर पैदा करने वाला। जैसे तंबाकू है कैंसर पैदा करने वाला, वैसे शराब भी है। ये बहुत कम लोगों को पता होता है। शराब से बॉडी के अंदर साठ से भी ज्यादा बीमारियां होती हैं। शराब नसों की ताकत बढ़ाता नहीं, कमजोर करता है। शराबियों को एक बीमारी होती है जिसको हम कहते हैं न्यूराइटिस, पेरिफेरल न्यूराइटिस। माना जो हमारे हाथ और पैर की नसें हैं इनको डैमेज करती हैं, उनको सूजन आती है और चींटी चलना है ना, टिंगलिंग नमनेस ये हाथ और पैर में शराबियों को आता है अगर वो लंबे समय तक शराब पीते हैं तो। मुझे याद आता है एक हमारा मिलिट्री का ऑफिसर, एक राज्य में हम गए थे, बहुत ही अट्टा खट्टा, छह फीट हाइट, उनको गोल्ड मेडल मिला हुआ था। इतने अच्छा जवान शराब की वजह से बिस्तर पर लेटा हुआ था, उसको पीलिया हुआ था, उसका लीवर फेल हो चुका था। तो मुझे बहुत दुख हुआ उस समय कि इतना अच्छा जवान केवल एक शराब की वजह से हम गंवा रहे हैं, उसका रिकवर होना मुश्किल लग रहा था उस समय। तो बहुत सारी गलत मान्यताएं जिसके वजह से शराब पीना लोग चालू करते हैं। उसमें और एक मान्यता है, खास करके ठंडी में शराब पी जाए तो शरीर में गर्मी पैदा होती है। अभी इसके ऊपर अच्छी तरह से सोचना है कि क्या यह गर्मी बढ़ाने वाला पेय है, तो इसके ऊपर भी बहुत अच्छा स्पष्टीकरण आधुनिक वैद्यक शास्त्र ने हमको दिया हुआ है। शराब एक केमिकल है जैसे मैंने कहा, और ये वासोडायलेटर हम कहते हैं। इसका मतलब क्या है, ये खून की नसों को चौड़ा करता है टेम्पररी।
तो जैसे ही खून की नसें शरीर की चौड़ी हो जाती है तो वहां खून आने लगता है, और खून आता है तो थोड़े समय के लिए हमको गर्म हुआ ऐसे लगता है, गर्मी का एहसास आता है। लेकिन क्या होता है कि जैसे ही खून की नसें चौड़े हो जाती है तो बॉडी का जो टेम्परेचर है, गर्मी है, वो उसके द्वारा बाहर फेंकी जाती है स्किन से, और इनफैक्ट इसके बाद शरीर ठंडा पड़ जाता है। तो ये गर्मी को बढ़ाता नहीं है, ये शरीर को ठंडा करने वाला है। टेम्पररी आपको इसका इफेक्ट लगता है। शराब का ब्रेन के ऊपर जो इफेक्ट आता है, जिसके वजह से भी लोग लेते हैं कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए, आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए कुछ लोग शराब पीते हैं। अब ये कैसे होता है कि हमारे ब्रेन में एक हिस्सा होता है जो हमको समाज में कैसे चलना चाहिए, बोलना चाहिए, इसके ऊपर नियंत्रण रखने की सलाह देता रहता है। शराब क्या करता है, एक केमिकल होने के वजह से ये ब्रेन में जाकर उसी हिस्से को बंद कर देता है। इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं इनिबिशन ऑफ इनिबिशन। माना जो चीज आपको रोक रही होती है अंदर से, वो ब्रेन का मैकेनिज्म उसको ही बंद कर देता है। तो थोड़े समय के लिए ऐसे लगता है कॉन्फिडेंस आ गया। हमने बहुत शराबियों को देखा है कि सामने उनके बड़े अफसर भी आए तो भी वो डर निकल जाता है। ये इसलिए होता है कि इसका ब्रेन के ऊपर इफेक्ट होता है। लोग इसके लिए भी लेते हैं, लेकिन प्लीज अंडरस्टैंड, ये इसकी दवाई नहीं है, इसको दवाई के रूप में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मुझे कई लोग बोलते हैं, सर जब सर्दी खांसी हो तो दो चम्मच शराब पी जाए तो सर्दी खांसी पतली हो जाएगी या ठीक हो जाएगी। कई लोग तो ये भी कहते हैं कि आप बियर पियो तो आपका किडनी स्टोन ठीक हो जाएगा। फिर एक बहुत बड़ी मान्यता जो डॉक्टर्स के अंदर भी है कि शराब हार्ट के लिए अच्छी होती है, खास करके वाइन जो कहते हैं। अब ये सब मान्यताओं को तोड़ा गया है। पहले ये मान्यता थी कि दो पैक पुरुषों के लिए और स्त्रियों के लिए एक पैक अगर डेली ले तो जीवन अच्छा जाएगा। प्लीज अंडरस्टैंड, दो हज़ार पंद्रह में लैंसेट जर्नल है अंतर्राष्ट्रीय, बहुत नामी ग्रामी जर्नल है, उसमें एक स्टडी पब्लिश हुई जिसमें बताया कि शराब का कोई भी लेवल मनुष्य के लिए सुरक्षित नहीं है। थोड़ी भी मात्रा में शराब सुरक्षित नहीं है, ये नुकसान ही करती है। आते हैं हार्ट के प्रोटेक्शन के बारे में, जो लोग हार्ट को बचाने के लिए शराब पीते हैं। मुझे तो बहुत वंडर लगा जब एक भाई मेरे पास आया, उसने कभी जिंदगी में शराब को हाथ नहीं लगाया था, लेकिन उनके डॉक्टर ने उनको कहा कि तुमको हार्ट की बीमारी हुई है, इसलिए दो पैक रोज पीना पड़ेगा।
बहुत दुख हुआ कि आजकल ऐसे डॉक्टर भी है कि ये एडवाइस देते कि दो पैक पियो, क्योंकि उस व्यक्ति ने जिंदगी में कभी पिया नहीं था, लेकिन अभी हार्ट की बीमारी है तो वो डरे, तो मुझे कहा सर ये तंबाकू नहीं चैतन्य चूर्ण है और इससे एक शक्ति आती है। तंबाकू मैं आपको बताना चाहूंगा इस समय का वर्ल्ड के लिए थ्रेट है, वर्ल्ड के लिए, क्योंकि इस समय अस्सी लाख से ज्यादा लोग तंबाकू की वजह से मरते हैं। भारत में तो बहुत बुरा हाल है, साढ़े तेरह लाख लोग मरते हैं और ये टोटली प्रिवेंटेबल है, इसको रोका जा सकता है। हमारी पूरी मशीनरी, हमारे कैंसर्स के डॉक्टर लगे रहे हैं कैंसर्स का इलाज करने में, जबकि ये पूरी तरह से रोका जा सकता है। तंबाकू किसी भी प्रकार का टॉनिक नहीं है, इसका भी केमिकल इफेक्ट होता है जिसके वजह से आपको थोड़े समय के लिए अच्छा लगता है। तंबाकू के अलावा और भी तंबाकू के पदार्थ है जो कई सारे हमारे भाई बहनें लेते हैं, जिसमें कि सिगरेट आता है। अभी सिगरेट के ऊपर तो बहुत डेटा है, लेकिन ये गुटखा और जर्दा ये बहुत खतरनाक पदार्थ है। जब हम इनसे होने वाले बीमारी के बारे में लोगों को बताते हैं तो कई सारे लोग हमको ऐसा दाखला देते हैं कि वो ले रहा है इतने सालों से, उसको कुछ नहीं हुआ, मेरे को क्यों होगा। ये बात ठीक है कि सभी को बीमारी नहीं होती है, लेकिन रिस्क बढ़ती है और किसको होगी हमको पता नहीं, लेकिन इतना ज़रूर है कि ये भी डेफिनेट कार्सिनोजन है। तंबाकू से बहुत सारी बीमारियां होती है और उसमें विशेष मुंह का कैंसर, जिसमें भारत इस समय विश्व में नंबर वन है, सबसे ज़्यादा मुंह का कैंसर भारत में है। और इसके साथ ही बाकी के जो कैंसर है, जैसे फेफड़ों का कैंसर, आज तो कोरोना का ये जो महामारी है पूरे विश्व में, तो जो लोग सिगरेट पीते हैं या बीड़ी पीते हैं उनको बहुत बड़ा रिस्क है, क्योंकि उनके लंग की कैपेसिटी कम हो जाती है। हमने ऐसे बहुत मरीज देखे हैं जिन्होंने बहुत सालों तक सिगरेट या बीड़ी पिया और फिर उनका एक बीमारी हो जाती है जिसको हम कहते हैं सी ओ पी डी। आखिरी समय में उनको ऑक्सीजन पर रखना पड़ता है क्योंकि उनकी सांस फूल जाती है। ये बीमारी सिगरेट पीने वालों को होती है क्योंकि उनके फेफड़े खराब हो जाते हैं। तो टी बी भी हो सकता है और चौथा हार्ट की बीमारी। ये चार प्रमुख बीमारियां तंबाकू की वजह से होती है। इसके अलावा भी बहुत सारी बीमारियां होती है। नपुंसकता का कारण टोबैको है, इम्पोर्टेंस, क्योंकि ये शुक्राणुओं को कम करता है। तो ये दोनों जीने के लिए ज़रूरी नहीं है। और इसके साथ जो भी बेसिक गलत मान्यताएं जुड़ी हुई है उसके बारे में हमने अभी देखा। अभी हम आएंगे ज़्यादा सॉल्यूशन के ऊपर।
सॉल्यूशन क्या है? क्योंकि ये हमारे कल्चर में घुस गया है, सबकॉन्शियस माइंड में या हमारे अंतर्मन में कहीं ना कहीं हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया है कि इससे कुछ नहीं हो सकता, ये ठीक है। मेरे पास तो ऐसे भी पढ़े लिखे लोग आते हैं जो कहते हैं कि डॉक्टर साहब, आप कहते हैं कि शराब पीने से लीवर खराब होता है, तो मैं शराब पीऊँ और साथ में लीवर का टॉनिक लूँ तो बच जाऊंगा क्या? ऐसे भी बातें सुनाने वाले लोग हैं। कई लोग सिगरेट पीने वाले बोलते हैं कि सर हम पूरा अंदर नहीं लेते धुआं, मुंह में ही रखते और फिर छोड़ देते हैं। या जो गुटखा खाने वाले हैं, तंबाकू वाले, कहते हैं हम अंदर नहीं लेते, सिर्फ चबाते थूक देते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आप अंदर नहीं लेते फिर भी मुंह के अंदर जो त्वचा होती है वहां से निकोटिन एब्जॉर्ब किया जाता है और आपके बॉडी को जितना डोज चाहिए वो उसमें से मिल जाता है। फिर से बताता हूं कि ये एक ब्रेन की बीमारी है और इसकी शुरुआत कभी कभी से ही होती है, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं use, misuse, abuse, dependence and addiction. धीरे धीरे व्यक्ति इसमें फंसता जाता है और फिर सुबह उठते ही पहले तंबाकू चाहिए, नहीं तो पेट साफ नहीं होता है काम करने के पहले, या रात को सोने से पहले शराब नहीं लेंगे तब तक नींद नहीं आती है। शराब का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज या किसी भी एडिक्टिव सब्सटेंस का एक अंग्रेजी शब्द है जिसको हम कहते हैं टॉलरेंस। अभी टॉलरेंस माने सहन शक्ति नहीं है, टेक्निकल शब्द है। आज अगर आप दो पैक रात को लेते हैं या एक पैक लेते हैं और आपको नींद अच्छी आती है तो कल एक या दो पैक से काम नहीं चलेगा, आपको डोज बढ़ाना पड़ेगा। क्योंकि ये सब नशीले पदार्थ क्या करते हैं, हमारे ब्रेन के अंदर एक सेंटर होता है जिसको हम कहते हैं प्लेजर सेंटर, आनंद का केंद्र, उसको एक्टिवेट करते हैं। और जैसे ही ये आनंद का केंद्र जागृत हो जाता है तो उसके अंदर से केमिकल रिलीज होता है जिसका नाम है डोपामिन। और ये डोपामिन हमको अल्पकाल के लिए खुशी का अनुभव कराता है, पर धीरे धीरे देखा कि ये प्लेजर सेंटर डिसरप्ट होने लगता है। तो पहले जो एक या दो पैक में नींद आती थी, अभी एक दो पैक में उतनी नींद नहीं आती, मुझे डोज बढ़ाना पड़ता है। और यही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। और लोग फिर धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ने के बाद जब तक शराब नहीं लेते तब तक वो खड़े भी नहीं हो पाते हैं, उनके हाथ पैर काम नहीं करने लगते हैं और फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। व्यक्ति को पता चलता है कि यस ये अच्छा नहीं है, लेकिन मैं इसके बगैर रह नहीं सकता हूँ। इसके लिए ब्रेन को हील करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर BRAHMAKUMARIS के द्वारा सिखाया गया RAJYOGA MEDITATION एक बहुत ही अनमोल दवाई है।
ये MEDITATION एक सौ चालीस देशों में सिखाया जाता है और ये बहुत सिस्टमेटिकली काम करता है। हमारे पास पूरे वर्ल्ड में हजारों भाई बहनें ऐसे हैं जो पहले नशा करते थे, कुछ तो ऐसे हैं जो गटर में पड़े रहते थे, आज वो नशे से मुक्त है और खुद नशे से मुक्त और दूसरों का भी नशा इन्होंने छुड़ाया है। मैं एक कहानी आपको सुनाना चाहूंगा कि हमारे क्लासमेट डॉक्टर हॉस्टल में उनको आदत लगी नशा करने की, क्योंकि हॉस्टल में पूछने वाला कोई होता नहीं, माँ बाप होते नहीं हैं और पैसा हाथ में होता है, तो कई बच्चों को ये आदत लग जाती है। तो हॉस्टल से ही नशा करते थे और फिर डॉक्टर हुए, डॉक्टरी पास की, प्रैक्टिस चालू किया, तभी भी नशा इनका चालू था, बहुत सारे नशे करते थे। तो मुझे बहुत बुरा लगता था, एक अच्छा डॉक्टर होने के बावजूद नशा करता है। तो एक दिन उनके पास गए और उनको पूछा, तुम ये नशा क्यों करते हो? तो उन्होंने कहा किक मिलती है। तो मैंने कहा ये किक क्या होती है? तो बोलते हैं सब टेंशन दूर हो जाता है, शांति हो जाती है। तो मैंने उनको समझाया, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, तुमको नशे की जरूरत नहीं है, तुमको शांति की जरूरत है जो तुम सिगरेट और शराब में ढूंढ रहे हो। तब उन्होंने पूछा फिर ये कैसे मिलेगा? मैंने कहा BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION करो। और उस डॉक्टर का बाईस साल का नशा सात दिन के RAJYOGA के अंदर पूरी तरह से छूट गया। आज वो नशा मुक्त है। पर ये कैसे हुआ? उस व्यक्ति की जरूरत शांति थी, सुख थी, जो वो सिगरेट और शराब में ढूंढ रहा था। रिप्लेसमेंट हो गया, उसको जो शांति और सुख चाहिए था MEDITATION में मिल गया। नशा छोड़ना नहीं पड़ा, छूट गया। ये हम सबका अनुभव है। हमको बुरी आदतें छोड़नी नहीं पड़ती है, अपने आप छूट जाती है जब वो MEDITATION में हम अशरीरी अवस्था का अनुभव करते हैं। हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे चेंजेस होते हैं, विशेष ब्रेन में। तो MEDITATION क्या करता है? BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION जो एक सौ चालीस देशों में सिखाया जाता है, ये एक साइंटिफिक टेक्निक है, एविडेंस बेस्ड है, इसके ऊपर रिसर्च हो चुका है। जब हमारे पास ये नशा करने वाले भाई बहनें आने लगे और हमने देखा कि जब नशा छोड़ते हैं तो बहुत लोगों को तकलीफ होती है, जिसको हम विड्रॉल कहते हैं, हाथ पैर कांपना, चिड़चिड़ापन, रात को नींद नहीं आना, बेचैनी होना। लेकिन हमको आश्चर्य तब लगा जब हमारे पास आने वाले भाई बहनों को कोई भी विड्रॉल नहीं था।
तो हमको लगा एक हाथ दूसरा केस ऐसे होगा, लेकिन जैसे ही हमने रिकॉर्ड रखना चालू किया तो पता चला कि ये एक हाथ दूसरा केस नहीं है, ये हजारों केसेस है। तब हमने उसका डेटा इकट्ठा किया और फिर सबका जानकारी फॉर्म में भरने के बाद हमको आश्चर्य लगा कि एक हज़ार इक्कीस ऐसे फॉर्म जो कि क्वालिफाई हुए, तो उनके अंदर देखा तो केवल तीन परसेंट लोगों को विड्रॉल हुए थे, जो बाद में वो भी चले गए। सत्तानवे परसेंट को कोई नहीं और रिलैप्स नहीं। सबसे बड़ा चैलेंज हमारे सामने और एक होता है एडिक्शन के फील्ड में कि व्यक्ति भावना में आकर, जैसे रक्षाबंधन है, नया साल है, शादी की सालगिरह है, भावना में आकर छोड़ देता है, लेकिन फिर कुछ दिनों बाद वापस चालू करता है। इसको हम कहते हैं रिलैप्स। तो बहुत नशा करने वाले लोग ये करते हैं। मेरे पास जब आते हैं तो कहते हैं डॉक्टर साहब नशा छोड़ना कौन सी बड़ी बात है, मैंने बहुत बार छोड़ा है, बहुत बार छोड़ा है, इसका मतलब छोड़ने के बाद वापस चालू किया। लेकिन हमको और एक आश्चर्य लगा कि जो लोग नियमित रूप से RAJYOGA का अभ्यास करते हैं उनका नशा एक बार छूट गया तो पूरी तरह से छूट गया, उन्होंने वापस चालू नहीं किया। तब ये स्टडी पब्लिश हुई और डॉक्टर्स को पता चला कि BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION एक साइंटिफिक मेथड है जिससे कि नशा और बुरी आदतें छूटती हैं। तो ऐसे क्या होता है MEDITATION से? सबसे इंपॉर्टेंट जो हमने पहले भी देखा कि नशा एक ब्रेन की बीमारी है, तो ब्रेन के अंदर चेंजेस होते हैं। तो जो डोपामिन की बात हमने देखी, ये डोपामिन खुशी का हार्मोन है। जो लोग नियमित रूप से MEDITATION करते हैं उनके ब्रेन के अंदर डोपामिन रिलीज होता है नेचुरली, और ये खुशी इतनी अच्छी होती है बिना किसी सपोर्ट के होते। जैसे एक हमारे भाई ने कहा कि वो ड्रग्स वगैरह लेता था, लेकिन जैसे उसने MEDITATION किया तो उन्होंने अपने शब्दों में ये कॉन्फ्रेंस में ही कहा कि मुझे यहाँ आने के बाद पता चला कि जो पदार्थ मैं बाहर से लेता था, अफीम, चरस, गांजा, वो मेरे बॉडी के अंदर ही है, मुझे बाहर से लेने की जरूरत नहीं है। जैसे ही मैं MEDITATION करता हूँ उससे कई गुना ज्यादा खुशी मुझे मिलती है। तब उसके ये सब ड्रग्स छूट गए। ये बहुत बड़ा अनुभव है, नहीं तो ये नशा छोड़ना बहुत मुश्किल है। लौकिक में हम क्या करते हैं कि जो डी एडिक्शन सेंटर में एडमिट करते हैं, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, और वो व्यक्ति तड़पता है उधर ड्रग्स के बगैर या नशे के बगैर, शराब के बगैर, और वो राह देखता रहता है कब मैं बाहर आऊं। और तीन महीने से बाहर आने के बाद तुरंत पहले दिन से चालू करने वाले ऐसे काफी लोग हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने देखा कि जो लोग नियमित रूप से MEDITATION करते हैं वो बाहर आने के बाद, माना नशा छोड़ने के बाद, उनको तो स्मेल भी पसंद नहीं होता है, ना सिगरेट का ना शराब का। ये जो आ, तिरस्कार शराब या नशे के प्रति है, ये तभी हो सकता है जब आपके ब्रेन के अंदर केमिकल शिफ्ट हुआ है। और ये MEDITATION से समहाउ केमिकल शिफ्ट हमने नोटिस किया हुआ है लोगों के अंदर। और ये तभी हो सकता है जब आपका प्लेजर सेंटर MEDITATION से एक्टिवेट होता है। तो डोपामिन रिलीज होते ही आपको खुशी का अनुभव होता है। और केवल डोपामिन नहीं है, इसके साथ और भी कई न्यूरोकेमिकल न्यूरोट्रांसमीटर हम कहते हैं। उसमें दूसरा मैं नाम लेना चाहूंगा वो है सीरोटोनिन। अब ये सीरोटोनिन भी हमारे जवानों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ऐसे कई केसेस देखे हैं जो हमारे जवान घर से दूर रहते हैं, उनके अंदर विशेष अकेलापन, डिप्रेशन काफी मात्रा में मैंने देखा है। अब ये डिप्रेशन का इलाज क्या है, तो जो साइकियाट्रिस्ट होते हैं वो एक दवाई देते हैं जिसको हम एस एस आर आई कहते हैं, सिलेक्टिव सीरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर। माना ये दवाई क्या करती है, ब्रेन के अंदर सीरोटोनिन की मात्रा को बढ़ाती है, जिससे कि आपका मूड नॉर्मल होने लगता है। तो डिप्रेशन का कारण सीरोटोनिन और नॉरएड्रेनालिन हमारे ब्रेन के अंदर कम होता है, ऐसे आधुनिक वैद्यक शास्त्र मानते हैं। और जो दवाई देते हैं इनकी मात्रा ब्रेन में बढ़ाते हैं। खुशी की बात यह है कि जो लोग नियमित रूप से RAJYOGA MEDITATION करते हैं डेली, उनके ब्रेन के अंदर ये केमिकल्स भी पैदा होने लगते हैं नेचुरली। तो ये जो रीसेट बटन है वो फिर से सेट हो जाता है और हमारे अंदर ये न्यूरोट्रांसमीटर नेचुरली निकलते हैं, तो हमारा मूड अच्छा रहने लगता है। तो ये डिप्रेशन और चिंता जैसे बीमारियों में भी मदद करता है RAJYOGA MEDITATION. तीसरा पदार्थ जो ब्रेन से रिलीज होता है जिसको हम कहते हैं एंडोर्फिन्स। क्यों ये विड्रॉल्स इन लोगों में नहीं होते जो MEDITATION करते हैं? तो देखा गया कि एंडोर्फिन ये भी हमारे ब्रेन के अंदर और पूरे बॉडी के अंदर, अभी हमको लेटेस्ट पता चला है रिसर्च कि केवल ब्रेन के अंदर नहीं लेकिन बॉडी में कई जगह पर ये रिलीज होता है, खास करके गट में। तो एंडोर्फिन क्या है? तो एंडोर्फिन माना एंडोजीनस मॉर्फिन। मॉर्फिन एक पेन किलर है जो अफीम की तरह पावरफुल है, लेकिन ये हमारे बॉडी के अंदर पैदा होता है। और ये एंडोर्फिन हमको सभी प्रकार के दर्द सहन करने की शक्ति देता है और ये एंडोर्फिन डीप MEDITATION में रिलीज होता है। यही एक कारण है कि जो लोग नियमित रूप से BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION करते हैं, नशा छोड़ने के बाद उनको तकलीफ क्यों नहीं होती? क्योंकि तकलीफ को सहन करने के लिए जो केमिकल्स, दवाई की जरूरत है वो उनके बॉडी में रिलीज होने लगती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। चौथा फायदा मैं बताना चाहूंगा कि नियमित RAJYOGA MEDITATION से हमारे ब्रेन का जो आगे का हिस्सा है, जिसको हम पी एफ सी कहते हैं, प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, ये प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स जो है ये एग्जीक्यूटिव पार्ट है, या इसको दूसरे शब्दों में कहे कि कंट्रोलिंग सेंटर है। अभी क्या होता है कि लोग स्थूल रूप से नशा छोड़ देते हैं, लेकिन उनके मन के अंदर वो विचार आता रहता है। अभी उस विचार को भी कंट्रोल करना या अपने आप को समझाने का काम ये पी एफ सी करता है। और ये देखा गया है कि जो लोग नियमित रूप से MEDITATION करते हैं उनका ये पी एफ सी भी स्ट्रांग होने लगता है। और अभी ऐसा डेटा है कि ग्रे मैटर जो ब्रेन के अंदर है उसका थिकनेस भी MEDITATION से बढ़ता है। तो MEDITATION के मल्टीपल बेनिफिट्स है, केवल एडिक्शन छोड़ना ही बेनिफिट नहीं है। मैं एक और उदाहरण देना चाहूंगा। हमारे एक भाई नशा करके गटर में पड़े रहते थे। जब उनको थोड़ी तकलीफ हुई तो डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने कहा तुमको छोड़ना पड़ेगा। तब वो BRAHMAKUMARIS के पास आए। अभी वो ड्राइवर थे, ड्राइवर लोगों में बहुत नशा होता है, तो उन्होंने सात दिन का कोर्स करने के बाद पूरी तरह से छोड़ दिया। तो हमको भी आश्चर्य लगा क्योंकि उसका कोई विड्रॉल नहीं, कुछ नहीं। तो हमने उनको पूछा कि भाई साहब आपको ऐसा क्या मिला BRAHMAKUMARIS में कि आपने इतना पुराना नशा जो आप पड़े रहते थे, आज आप कोई भी नशे को टच नहीं करते, आपको पसंद ही नहीं उसका स्मेल। तब उन्होंने कहा कि मुझे BRAHMAKUMARIS में आने के बाद पता चला कि मैं तो देवता हूँ और देवताएं लेते नहीं है। माना उसका SELF रिस्पेक्ट इतना जागृत हो गया कि नशा छूट गया। BRAHMAKUMARIS इस MEDITATION केवल बैठ के करने का ध्यान नहीं है, ये एक जीवन पद्धति है। यहाँ पे रोज परमात्मा के महावाक्य सुनाए जाते हैं जिनको मुरली क्लास कहते हैं। और ये ज्ञान योग होने के कारण हमारे अंदर के श्रेष्ठ संस्कारों को जागृत करता है। तो BRAHMAKUMARIS इस MEDITATION में जरूर हम आधा पौना घंटा बैठ के ध्यान करते हैं, हर एक की कैपेसिटी के अनुसार करते हैं, लेकिन केवल ये ध्यान नहीं है, इसके साथ ज्ञान भी है, विशेष ज्ञान, सृष्टि चक्र का ज्ञान। और ये ज्ञान भी हमको जीवन में आने वाले परिस्थितियों में स्टेबल रखता है। ये इसका और एडवांटेज है। और जो BRAHMAKUMARIS सेंटर्स पर आते हैं तो यहाँ पर हमारे जितने भी लाखों भाई बहनें हैं, कोई भी नशा नहीं करता, तो एक POSITIVE एटमॉस्फेयर व्यक्ति को मिलता है। और बहुत प्यार से हमारा परिवार के भाई बहनें सबसे बात करते हैं, तो उससे भी व्यक्ति को अंदर से अच्छा लगता है, उसका काउंसलिंग नेचुरली हो जाता है। तो BRAHMAKUMARIS RAJYOGA meditation multiple ways में नशा छोड़ने के लिए मदद करता है। इससे साइकोबायोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, माना माइंड के अंदर चेंज होता है और ब्रेन के अंदर भी चेंज होता है। जैसे कि पहले मैंने बताया, केवल ये नशा नहीं छुड़ाता है, बाकी बीमारियों में भी मदद करता है। जैसे इस समय बहुत है डिप्रेशन, चिंता, या हार्ट की बीमारी है, इसके ऊपर तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिसर्च हुआ है कि अगर आपको हार्ट की आर्टरी ब्लॉक है तो हमारे पास अभी आठ हज़ार से ज़्यादा केसेस है जिनके आर्टरी विदाउट बाईपास और एंजियोप्लास्टी ओपन हो चुकी है, केवल अपनी जीवन पद्धति को बदलने से। तो हमारे मिलिट्री, पैरामिलिट्री और सिविल फोर्सेस के भाई बहनों को मैं दिल से ये कहना चाहूँगा कि आपका हम दिल से सम्मान करते हैं, आपका त्याग और तपस्या बहुत ही महान है। हमारी ये शुभ भावना है कि आपका ही नहीं लेकिन आपके परिवार के सभी भाई बहनों का स्वास्थ्य अच्छा रहे ताकि आप खुश रहे और देश की अच्छी तरह से सेवा कर सके। इसलिए आप अगर ये नशा नहीं करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। मुझे यहाँ पर एक हमारे मिलिट्री के भाई का अनुभव मैं सुनाना चाहूँगा। कश्मीर में मैं गया था, बर्फ गिर रही थी और ये हमारा नौजवान बर्फ में बंदूक लेके खड़ा था। तो मुझे बहुत आश्चर्य लगा क्योंकि मैं ठंडी से कांप रहा था और ये जवान छाती फुलाकर बर्फ में खड़ा था। तो मैंने उनको पूछा कि आपको ठंडी नहीं लगती कि आप इतना घंटे खड़े रहते हैं यहाँ? बोलते लगती तो है लेकिन अभी आदत हो गई है। फिर मुझे जो पूछना था वो मैंने पूछ लिया। मैंने कहा फिर आप ठंडी को भगाने के लिए कुछ तो करते होंगे? बोला हाँ, गर्म कपड़े पहनते हैं। मैंने कहा और कुछ करते होंगे आपको जो मिलता है यहाँ पे कोटा में? तो उन्होंने कहा अगर आप रम के बारे में या शराब के बारे में पूछते हैं तो मुझे आर्मी में बीस साल हो गए लेकिन मैंने आज तक उसको कभी हाथ नहीं लगाया। मैंने कहा आप अकेले होंगे? बोला नहीं, मेरे जैसे बहुत सारे भाई बहन हैं जिन्होंने शराब को कभी टच नहीं किया। मुझे बहुत आश्चर्य लगा क्योंकि नशा करने का एक इम्पोर्टेंट कारण है इजी अवेलेबिलिटी। जो इजीली अवेलेबल होते हैं, घर से दूर होते हैं और बहुत सारी गलत मान्यताओं के साथ ये अकेलापन दूर करता है, नींद को ठीक करता है वगैरह वगैरह, तो लेने के चांसेस होते हैं। उसके बावजूद हमारे ऐसे भाई बहनें हैं जिन्होंने कभी शराब को हाथ नहीं लगाया। फिर मैंने उनको पूछा कि जब गैदरिंग होता है, सब इकट्ठा होते हैं, पार्टी होती है, तब तो लेते होंगे? बोला नहीं, हम कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, जूस लेते हैं, लेकिन शराब को हाथ नहीं लगाते। कितना अच्छा अनुभव। मुझे लगा ये बहुत कम होंगे, लेकिन ऐसे बहुत सारे भाई बहनें हैं जो मिलिट्री, पैरामिलिट्री या फिर सिविल फोर्सेस में जिन्होंने कभी शराब को टच नहीं किया। हमारे BRAHMAKUMARIS भाई बहनें हैं, कर्नल है, बड़े पोस्ट पे है, लेकिन जिन्होंने कभी शराब को टच नहीं किया। एक बहुत अच्छा उदाहरण हमारे सामने है। तो POSITIVE उदाहरण को भी हमको ध्यान में रखना है। अगर ये भाई बहनें ठंडी में, बर्फ में बगैर शराब के रह सकते हैं, तो हम भी रह सकते हैं। एज ए डॉक्टर मैं आपको कहना चाहूँगा कि शराब जीने के लिए ज़रूरी नहीं है, ना ही तंबाकू। ऐसे बहुत सारे हज़ारों लाखों लोग हैं जो बगैर शराब और तंबाकू के जी रहे हैं। हमको हेल्दी अल्टरनेटिव चाहिए। अगर आपको कुछ पीने की आदत है, गर्मी के लिए बहुत सारी और चीज़ें जिससे आपके बॉडी की गर्मी को आप बढ़ा सकते हैं। अच्छा काढ़ा ले सकते हैं जो भारत के है, है ना। बाकी हेल्दी ड्रिंक्स आप ले सकते हैं, हेल्दी चीज़ें आप ले सकते हैं। अगर आपको तंबाकू की आदत है तो आप सौंफ है या फिर अजवाइन है, इनका चूर्ण लौंग डाल के आप बना सकते हैं। इसका इससे आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा और आपको कोई भी नशीली चीज़ें का इस्तेमाल न करना पड़े। तो इसके डिटेल में आप चाहे तो हमसे मिल सकते हैं। अभी हम उस MEDITATION का अभ्यास करेंगे जिसके वजह से हज़ारों लोगों ने अपना नशा छोड़ दिया है। तो मैं फिर से आपको कहना चाहूँगा, अगर आप नशा नहीं करते बहुत अच्छी बात है, अगर करते हैं और आप छोड़ना चाहते हैं तो BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION का अभ्यास करें। ये मुफ्त में, फ्री में सभी सेंटर पर सिखाया जाता है। आपके नज़दीक की शाखा में आप किसी से कांटेक्ट करेंगे तो आपको ये सिखाया जा सकता है। विद परमिशन हमारी SECURITY WING आपके लिए विशेष इसका वर्कशॉप अरेंज कर सकते हैं, या आजकल ऑनलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। आप में से किसी को भी अगर छोड़ना है ऐसे तो हमसे संपर्क करें। अभी हम BRAHMAKUMARIS RAJYOGA MEDITATION के बारे में थोड़ा सा जानकर उसका अभ्यास करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि मैंने पहले बताया, एक साइंटिफिक MEDITATION है, इसके ऊपर रिसर्च हो चुका है। और इसमें क्या करते हैं तो इसमें हम स्वयं को एक चैतन्य शक्ति समझते हैं, एक spiritual energy in light form, जिसको हम SELF कहते हैं, S E L F, spiritual energy in light form, या सोल कहते हैं, सोर्स ऑफ यूनिक लाइट। ये हमारे शरीर के अंदर यहाँ पर निवास करती है और हम ये चैतन्य शक्ति है। भारत में तो ये मान्यता है, कोई मरता है तो कहते हैं उसकी आत्मा को शांति दो। हम हमेशा कहते हैं कि ये मेरा शरीर है, तो मेरा कहने वाली मैं एक चैतन्य शक्ति हूँ, मैं शरीर नहीं, मैं आत्मा हूँ। और जैसे शरीर का पिता होता है माता पिता, वैसे आत्मा के भी माता पिता होते हैं, जिसको हम परम पिता परमात्मा कहते हैं। तो हम स्टार है, एक चैतन्य शक्ति है, एक लाइट है, वैसे परमात्मा भी एक लाइट है, खुदा एक नूर है, कहते हैं गॉड is light. तो MEDITATION में ये जो RAJYOGA MEDITATION BRAHMAKUMARIS सिखाती है, उसमें सिंपल हम अपने को आत्मा समझ के परमात्मा से शक्ति लेते हैं और अपनी बैटरी को चार्ज करते हैं। और धीरे धीरे जैसे हम इसका अभ्यास करने लगते हैं, हम एक बॉडीलेस स्टेज में जाने लगते हैं नेचुरली।
लंबे समय तक, और जो लोग इसका अभ्यास करते हैं काफी समय से, उनको महसूस होता है कि शरीर के अंदर का दर्द खत्म हो जाता है, थकावट नहीं रहती है, नींद अच्छी आती है, क्योंकि हमारा पूरा सिस्टम सेट होने लगता है, रीसेट होता है, न्यूरोट्रांसमीटर नेचुरली निकलने लगते हैं ब्रेन में, जिससे कि हमारा स्टेट ऑफ माइंड अच्छा रहता है। तो पाँच मिनट के लिए इसका अभ्यास करेंगे। हम सभी भाई बहनें जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनको कहेंगे कि अगर आप कोई इम्पोर्टेंट कार्य कर रहे हैं, जैसे कि आप चूल्हे पे गैस ऑन है या गीजर है या गाड़ी चला रहे हैं, तो ऐसे समय पर इन सब कार्यों को थोड़े समय के लिए बंद कर सकते हैं। अपने आप को आरामदायक स्थिति में लेके जाए, ऐसे स्थान पर बैठे जहां आपको कोई डिस्टर्ब न करे, कोई फोन नहीं बजे, और बैठ के जमीन पे, कुर्सी पे, या अगर आप बीमार हैं तो लेटते हुए भी इसका अनुभव कर सकते हैं। सिर्फ इन विचारों की ओर ध्यान दें और इन विचारों को महसूस करने की कोशिश करें। जागृत हो जाइए। आपके चारों तरफ जो भी प्रकंपन है उसे महसूस कीजिए, जो भी आवाज आ रहे हैं उनको कैच कीजिए। धीरे धीरे चारों तरफ से अपना ध्यान हटाकर अपना संपूर्ण ध्यान अपने शरीर के ऊपर एकाग्र कीजिए। सिर से लेके पांव के अंगूठे तक आपके शरीर में जो भी संवेदनाएं हैं उसे महसूस करें और शरीर को बिल्कुल हल्का छोड़ दीजिए, हल्का रिलैक्स। दोनों हाथ, दोनों पैर, छाती, पेट, पीठ की मांसपेशियां, गर्दन और चेहरा शांत और रिलैक्स, हल्का होते जा रहा है। महसूस करें। जितना शरीर हल्का छोड़ेंगे उतना अच्छा अनुभव। एक से पांच में उल्टा गिनूंगा, जैसे पांच से एक की तरफ आऊंगा आप और हल्के होते जाएंगे। पांच, चार, तीन, आप हल्के होते जाए, दो और एक, आपका पूरा शरीर हल्का हो चुका। ध्यान दो आंखों के बीच में लेके जाओ और देखो एक सुंदर दिव्य प्रकाश दो आंखों के बीच चमक रहा है और आप ये दिव्य प्रकाश हो। इस शरीर से बिल्कुल भिन्न, ये शरीर भारी है लेकिन आप बिल्कुल हल्के, शांत। ये शरीर एक सुंदर प्रार्थना स्थल है, मंदिर है, जिसमें एक दिव्य प्रकाश है, एक लाइट है, एक नूर है और शांत परमात्मा जो शांति का सागर है, पांच तत्वों से पार है, वो भी एक दिव्य प्रकाश है। उसे भी अपने तीसरे नेत्र के द्वारा देखेंगे और उसका प्रकाश आपके पास आ रहा है आकाश से। एक डिवाइन लाइट, दिव्य प्रकाश आपकी तरफ आ रहा है। परमात्मा शांति का सागर है और उस शांति के सागर से शांति का दिव्य प्रकाश आपके तरफ आ रहा है। स्वीकार करो उसे और जैसे ये लाइट आपको टच कर रही है, आप बिल्कुल शांत होते जा रहे हैं, शांत। परमात्मा का प्रकाश निरंतर आपके ऊपर प्रवाहित हो रहा है। शांति के सागर परमात्मा से शांति का दिव्य प्रकाश आपके अंदर प्रवेश कर रहा है। शांत, शांति के सागर परमात्मा की संतान, मैं आत्मा शांत स्वरूप, शांत। ये शांति का प्रकाश मेरे मस्तिष्क में, ब्रेन के अंदर फैल रहा है और ब्रेन के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स हैं उनको दूर कर रहा है। ब्रेन के अंदर सभी रासायनिक पदार्थ, न्यूरोट्रांसमीटर्स संतुलित मात्रा में प्रवाहित हो रहे हैं। मेरा ब्रेन रिचार्ज हो रहा है। गर्दन, छाती, पेट, हाथ और पैर में ये प्रकाश फैलते जा रहा है। मेरा संपूर्ण शरीर इस दिव्य प्रकाश से भरपूर होते जा रहा है। परमात्मा की लाइट मेरे शरीर के हर पेशी में प्रवाहित हो रही है।
Every cell of my body is getting detoxified. शरीर की हर पेशी स्वच्छ और पवित्र बनते जा रहे हैं। मेरा मन और शरीर शांत होते जा रहा है, शांत और स्वस्थ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत हल्का लग रहा है। मेरी पूरी थकावट दूर हो रही है। ओम शांति शांति शांति। तो मिलिट्री, पैरामिलिट्री और सिविल फोर्सेस के भाई बहनों, हम फिर से आपका आह्वान करते हैं, आप भारत देश की जो सेवा करते हैं उसके लिए आपका धन्यवाद देते हैं, आपको मुबारक देते हैं और परमपिता परमात्मा से ये दुआ करते हैं कि आपका और आपके परिवार का स्वास्थ्य अच्छा रहे। आपके यहाँ कोई भी हो जिसे किसी भी प्रकार का नशा हो, फिर तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, जर्दा या फिर शराब या और कोई नशा हो जैसे डिजिटल एडिक्शन है, तो आप हमारे SECURITY WING को संपर्क करें या नज़दीक के BRAHMAKUMARIS शाखा से संपर्क करें। BRAHMAKUMARIS की शाखाएं हर राज्य में, हर डिस्ट्रिक्ट में, मेजॉरिटी तहसील में अवेलेबल है। आपको इनका नंबर मिल सकता है। एडिक्शन से संबंधित कोई भी प्रश्न है तो आप हमसे संपर्क करें, हम आपकी सेवा के लिए है। और फिर से ऊपर वाले से दुआ करते हैं कि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे, हमारा भारत देश फिर से एक विश्व सत्ता बन रहा है, नंबर वन पोजीशन पे आए और भारत के सभी देशवासी स्वस्थ रहे, सुखी रहे, यही मंगल कामना करते हुए यहाँ पे मैं रुकना चाहूँगा। धन्यवाद। ओम शांति।
डॉक्टर के साथ, हाँ डॉक्टर के साथ परम पिता को भी तुम याद करो। डॉक्टर के साथ परम पिता को भी तुम याद करो। दुख दर्द के पिंजरे से अब खुद को आजाद करो। दुख दर्द के पिंजरे से अब खुद को आजाद करो।
डॉक्टर के साथ परम पिता को भी तुम याद करो, दुख दर्द के पिंजरे से अब खुद को आजाद करो।
भगवान जिसके साथ हैं वो दुख में भी हंस लेते हैं, कैसी भी बीमारी को हंसते हंसते सह लेते हैं।
भगवान जिसके साथ है वो दुख में भी हंस लेते हैं, कैसी भी बीमारी को हंसते हंसते सह लेते हैं।
बीमार होते भी कभी दुख की ना फरियाद करो, बीमार होते भी कभी दुख की ना फरियाद करो। डॉक्टर के साथ
डॉक्टर के साथ परम पिता को भी तुम याद करो, दुख दर्द के पिंजरे से अब खुद को आजाद करो।
डॉक्टर के साथ परम पिता को भी तुम याद करो, दुख दर्द के पिंजरे से अब खुद को आजाद करो।